हेलो दोस्तों, सभी भाइयों को जय हिंद। दोस्तों, काफ़ी टाइम से वीडियो नहीं आ रहा था, उसके लिए मुझे क्षमा करना दोस्तों। निजी कारण की वजह से दोस्तों मैं वीडियो नहीं ले पाया, आपके वीडियो नहीं बना पाया दोस्तों, उसके लिए क्षमा करना। तो दोस्तों, मैं टाइम निकाल के आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ ये B S F S M T workshop vehicle mechanical के लिए। तो दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक देखिए, ये आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होने वाला है। और दोस्तों, आपको पता होना चाहिए trade test में आपसे क्या पूछा जाएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको जो vehicle mechanical के जो इंस्ट्रूमेंट जो है, टूल्स हैं, उनका पता होना चाहिए, उनका नाम का पता होना चाहिए, कौन सा टूल क्या काम आता है, और उसके बाद दोस्तों इंजन पार्ट के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो दोस्तों, बात करते हैं इसमें सबसे पहले इंस्ट्रूमेंट के बारे में। और दोस्तों, लास्ट तक इस वीडियो के अंत तक बने रहिए, आपको बताया जाएगा कि आपको कैसे प्रैक्टिकल करना है। एक बार आपको घर पे प्रैक्टिकल करना है, कोई भी कार या कुछ भी आपको जैसे अवेलेबल होता है उसके हिसाब से। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं इसमें इंस्ट्रूमेंट जो है आपका टायर प्रेशर गेज। तो दोस्तों दोस्तों इसमें जो है सभी को पता होगा कि जो टायरों की हवा का जो दाब होता है वो नापा जाता है। उसके बाद अगला जो दोस्तों है टेस्ट लाइट, जिसे दोस्तों इसमें जो आपकी वायरिंग वगैरह होती है उनको टेस्ट करने के लिए इसका यूज किया जाता है। और दोस्तों अगला है व्रेंच सेट बोलते हैं इसको। तो दोस्तों इसमें व्रेंच सेट के नंबर इसमें दिया हुआ है, यानी नौ बारह, नौ सोलह, ग्यारह सोलह। तो दोस्तों इनका जो नंबर होता है ये चाबी बोलते हैं हिंदी में इसको, व्रेंच सेट बोलते हैं दोस्तों इसको। तो दोस्तों ये भी एक इंस्ट्रूमेंट है जो आपको काम आने वाला है। और दोस्तों अगला जो बात करते हैं ड्रिल। दोस्तों ड्रिल मशीन भी आपके काम आती है इसमें। और अगला जो है दोस्तों ये जैक बोलते हैं इसको, जैक। दोस्तों ये पुराने ज़माने के जैक हैं। दोस्तों इस बार इलेक्ट्रॉनिक वगैरह उस प्रकार के जैक जो आपको अवेलेबल होंगे, कैसा भी जैक दोस्तों आपको दिखाया जाएगा, इसे आपसे पूछा जाएगा कि ये क्या चीज़ है और क्या काम आता है। तो दोस्तों अगली और बात करते हैं इम्पैक्ट व्रेंच बोलते हैं दोस्तों इसमें, जो नट कसने का जो होता है ये इंस्ट्रूमेंट, इसको इम्पैक्ट व्रेंच बोलते हैं। तो दोस्तों यहाँ से नट कसा जाता है जो बड़े-बड़े गाड़ी वगैरह ट्रक वगैरह होता है दोस्तों उनका। और उसके बाद बात करते हैं दोस्तों मल्टीमीटर। मल्टीमीटर से दोस्तों तो दोस्तों इसमें डीसी वगैरह ये उनका जो लेवल है वो इससे देखा जाता है, कितना क्या डीसी है, बैटरी सही है कि नहीं है, कोई वायरिंग में फॉल्ट है या नहीं है। तो दोस्तों इससे वो जांच किया जाता है। और दोस्तों अगला जो इंस्ट्रूमेंट है उसको हैमर। दोस्तों हैमर भी उसमें काम आने वाला है। और दोस्तों अगला है टॉर्क व्रेंच। तो दोस्तों ये भी इंस्ट्रूमेंट जो है vehicle mechanical के लिए यूज में लिया जाता है। अगला है दोस्तों व्रेंच, आप सभी को सिलाई रेंच बोलते हैं दोस्तों दोस्तों अपने हिंदी भाषा में, तो इसको व्रेंच बोलते हैं। इसका आप नाम अच्छी तरह दोस्तों याद कर लीजिए। आपको इंस्ट्रूमेंट दिखाए जाएंगे, उसके बाद आपको पूछा जाएगा कि इसका क्या नाम है।
और दोस्तों अगला है प्लेयर्स। उसके बाद दोस्तों अगला है पेचकस, स्क्रू ड्राइव। स्क्रू ड्राइव है दोस्तों ये, इसको पेचकस बोलते हैं, ये भी दोस्तों काम आता है। तो दोस्तों अब आपको मैं बताने वाला हूँ इंजन पार्ट के बारे में। तो दोस्तों उनको अच्छी तरह याद कर लीजिए। इंजन पार्ट के बारे में आपको ये इंजन का पार्ट दिखाया जाएगा, उससे पूछा जाएगा कि इसका क्या नाम है। चलो दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों ये जो पार्ट है ये पूरा इंजन है। दोस्तों ऐसा कुछ आपको कार वगैरह का इंजन देखने को मिलेगा दोस्तों। तो दोस्तों इसमें हर पार्ट का नाम इसमें लिखा हुआ है, आप इसको पॉज करके आप देख सकते हैं जिसने वर्क किया है या एक्सपीरियंस के आधार पे जा रहा है दोस्तों। तो दोस्तों ये जो होता है इसको इंटरकूलर बोलते हैं, जैसे दोस्तों वो बोलते हैं कूलेंट बोलते हैं इसको। और दोस्तों जो ये पाइप होता है इसको इंटेक पाइप बोलते हैं। और जो ऊपर जो होता है दोस्तों ये इस प्रकार के इसको फ्यूल रेल सिलेंडर हेड दोस्तों, ये जो पार्ट जो हैं इनके इंजन के पार्ट के दोस्तों नाम है, आप वीडियो को पॉज करके अच्छी तरह देख सकते हैं। और दोस्तों इसे अगले की बात करते हैं दोस्तों, इसमें अलग अलग पार्ट के बारे में दिया हुआ है दोस्तों, इसमें आप इसको भी पॉज करके आप देख सकते हैं। तो दोस्तों ये इंजन ब्लॉक होता है ये इस प्रकार का, जो नीचे तो दोस्तों ये लगा होता है ये ब्रेन बोल्ट क्रश वाशर होता है। उसके बाद दोस्तों अगला जो है ये सिलेंडर हेड होता है दोस्तों। तो दोस्तों इसी के जो ये जो इंजन का जो दिया है स्ट्रक्चर दोस्तों, इसी में से आपको कोई भी पार्ट बाहर रखा हुआ मिलेगा दोस्तों, और वहाँ से आपको उसको आइडेंटिफाई करना है, पहचान करनी है कि ये इस पार्ट का क्या नाम है। चलो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। दोस्तों इसको बोलते हैं स्पार्क प्लग, जो दोस्तों कारों के अंदर यूज में होता है। उसके बाद दोस्तों ये भी इंजन का पार्ट जो है पिस्टन, दोस्तों ये इस प्रकार का आपको दिखाया जाएगा और आपसे पूछा जाएगा कि इसका क्या नाम है। तो दोस्तों ये जो है यहाँ लगा हुआ है, इसको बोलते हैं पिस्टन। अगला दोस्तों है क्रैंक शेफ्ट है, क्रैंक शेफ्ट बोलते हैं दोस्तों इसको। तो दोस्तों ये जो है ये पिस्टन इसके अंदर लगे हुए होते हैं। दोस्तों ये जो होता है ये पिस्टन रोड होता है और ये पिस्टन का मोशन यानी गति होती है। तो दोस्तों ये जो है आपको दिखा देता हूँ मैं, ये जो है इसको बोलते हैं दोस्तों फ्लाई व्हील, इसको बोलते हैं दोस्तों फ्लाई व्हील। अगला है दोस्तों अगला जो है, ये जो पार्ट आपको इसे इमेज में दिखाया गया है उसको बोलते हैं सिलेंडर ब्लॉक, जो इंजन का ही एक पार्ट है दोस्तों। तो दोस्तों इसमें हर पार्ट के बारे में इसका भी दिया हुआ है। इसको डेस्क डेक बोलते हैं, कोर प्लग होते हैं दोस्तों, ये सिलेंडर होते हैं और दोस्तों ये ऑयल फिट फिटर होते हैं यहाँ। और दोस्तों ये ऑयल ग्लेरी पिल होते हैं और ऑयल मेन फिट होते हैं। तो दोस्तों जो आपको इस प्रकार का अगर कोई इंस्ट्रूमेंट दिखाया जाता है तो दोस्तों इसको बोलते हैं सिलेंडर ब्लॉक। और अगला है दोस्तों कनेक्टिंग रोड। दोस्तों जो पिस्टन से जो जुड़ी हुई होती है ये, इसको बोलते हैं कनेक्टिंग रोड। और अगला है दोस्तों सिलेंडर हेड। दोस्तों आपको जो आपने इंजन देखा होगा कभी कार का, तो जब को आपको दिखाई देता है ये इस प्रकार के स्प्रिंग स्प्रिंग, तो दोस्तों इसको बोलते हैं सिलेंडर हेड। तो दोस्तों आप इसको अच्छी तरह देख सकते हैं। आपको पार्ट के बारे में पूछा जाएगा कि इस पार्ट का क्या नाम है। और अगला है दोस्तों सिलेंडर। सिलेंडर जिसके अंदर दोस्तों यहाँ पिस्टन लगे हुए होते हैं, इसको बोलते हैं सिलेंडर। अगला पार्ट है दोस्तों कार्बोरेटर। दोस्तों सभी को पता होता है कार्बोरेटर का क्या वर्क होता है। अगर कोई पेट्रोल वाली कार होती है तो पेट्रोल और ये ऑक्सीजन को कॉम्बिनेशन करता है दोस्तों उनका, पेट्रोल या वायु का। अगर डीजल की है तो दोस्तों उसमें ऐसा ही होता है। तो दोस्तों इसको बोलते हैं कार्बोरेटर। आप इसको अच्छी तरह देख सकते हैं। इसी प्रकार का आपको वहाँ देखने को मिलेगा। आपसे पूछा जाएगा कि इसका क्या नाम है। और अगला जो इंस्ट्रूमेंट है दोस्तों ओवरहेड वाल्व इंजन होता है। दोस्तों ये इंजन का ही एक पार्ट है जो इंजन के अंदर लगा हुआ होता है। दोस्तों मैंने आपको काफ़ी पार्ट के बारे में बताया है। तो दोस्तों आपको एक काम और करना है, इन पार्ट को तो याद करना ही है दोस्तों, उसके साथ ही अपने घर में दोस्तों कोई कार होगी या कोई बड़ा ट्रक होगा तो दोस्तों उसका जो बोनट होता है सामने का, उसको आप ओपन करेंगे और उसके अंदर दोस्तों आप देखेंगे कि इसमें क्या-क्या पार्ट लगे हुए होते हैं और उनका क्या-क्या नाम है। तो दोस्तों आपसे सबसे पहले ये भी करवाया जा सकता है कि आपको एक कार ला के खड़ा कर दें और उसका जो बोनट जो होता है दोस्तों उसको फोल्ड करके और उसके अंदर जो पार्ट लगे हुए होते हैं उससे आपको पूछा जा सकता है, यानी इस, इसको क्या बोलते हैं, कूलेंट वगैरह हैं दोस्तों, पिस्टन वगैरह, जो बाहर के जो पार्ट होते हैं उसके बारे में आपको पूछा जा सकता है। तो दोस्तों आप एक बार ट्राई कर सकते हैं घर पे, उनका गूगल पे सर्च करके उनका नाम देख सकते हैं। दोस्तों आपको इस वीडियो से काफ़ी बेनिफिट होने वाला है।
तो दोस्तों काफ़ी लड़कों के मैसेज आ रहे थे कि सर vehicle mechanical का आप वीडियो लेके आए। तो दोस्तों जैसा मेरे पास अवेलेबल हुआ, जितना नॉलेज था दोस्तों मैंने आपको बता दिया। और दोस्तों आप, मैंने जो बताया आपको ये कार वाला बोनट के अंदर जो पार्ट जो होते हैं दोस्तों उनका आपको अच्छी तरह से देख लेना है किस पार्ट को क्या बोलते हैं। दोस्तों आपको शायद यही trade test करवाने वाले हैं। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।